दोस्तों नमस्कार, क्रेवॉस फार्मास्यूटिकल की इस हेल्थ जर्नी में आज हम हरदा जिले में हैं और यहाँ पे आज हम हमारे साथ में जो हैं श्री ममता जीवने मैडम हैं, जो कि स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं। आज का जो वीडियो है वो गर्भवती महिलाओं के लिए बड़ा ख़ास वीडियो है, क्योंकि उनके पेट में एक नया मेहमान है जो उनका वंश आगे बढ़ाने वाला है, तो उसकी देखरेख बहुत ज़रूरी है। और मैडम आज हम इसी विषय पर आपसे बात करेंगे।
जी।
आ, हमारे बहुत से दर्शक हैं, उनमें कई माताएं हैं, तो एक जो महत्वपूर्ण सवाल है वो ये कि बच्चे का बराबर जो है वो विकास नहीं हो पाता है, तो इसे क्या कहते हैं और ये समस्या क्यों होती है?
माँ के पेट में बच्चे का विकास सही तरीके से ना होना, इसको हम लोग हमारी मेडिकल की भाषा में फीटल ग्रोथ रिटार्डेशन बोलते हैं या इंट्रायूटेराइन ग्रोथ रिटार्डेशन, मतलब यूट्रस के अंदर ग्रोथ रिटार्डेड है, ग्रोथ प्रॉपर नहीं है।
जी।
आ, इसको FGR या फिर शॉर्ट फॉर्म में हम IUGR भी बोलते हैं, वेस्टेड फीटस भी बोलते हैं या स्टंटेड फीटस भी बोलते हैं ना, शॉर्ट फीटस है ना। ये बच्चे नाइन मंथ्स में माँ की पूरे पेट में किसी भी समय इनमें ग्रोथ रिटार्डेशन शुरू हो सकता है। मतलब ये पहली तिमाही में भी हो सकता है, बीच की तिमाही में भी हो सकता है और आखिरी की तिमाही में भी हो सकता है। इसके कुछ कारण होते हैं, जो कारण है जो हम जो पकड़ सकते हैं वो उन कारणों में कुछ बच्चे के कारण है, कुछ माँ के कारण है और कुछ बच्चे की जो आवन होती है प्लेसेंटा उसके कारण है। इसके अलावा भी कुछ कारण होते हैं जिनको हम इडियोपैथिक बोलते हैं, जो हम एक्चुअली हमारे टेस्ट से पकड़ नहीं सकते, जिसमें कि बच्चे की ग्रोथ कम हो जाती है। इसमें मदर के अगर कारण है जो कि ज़्यादातर देखने में आते हैं, तो उसमें माँ को कोई अगर हाइपरटेंशन है या ब्लड प्रेशर की बीमारी है या कई बीमारियों में माँ का खून गाढ़ा रहता है, माँ से बच्चे को ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं जा रही है, मदर का न्यूट्रिशन सही नहीं है उसका, वो खुद ही पुअर है न्यूट्रिशन है उसका, या उसका खुद का वज़न बहुत ज़्यादा कम है, या वो खुद जब पैदा हुई थी माँ, ये भी इंपॉर्टेंट है कि मैटरनल एसजीए था क्या, यानी जो मदर पैदा हुई थी उसका भी वज़न जन्म के समय पे बहुत कम था क्या, माँ में कुछ प्रकार के कंजेनाइटल इन्फेक्शंस, ये सब कारण, और लंबी लिस्ट है इनकी, जिसमें कि माँ माँ के पेट में बच्चे का बढ़त बराबर नहीं होता।
जी।
बच्चे के भी कुछ कारण होते हैं, जैसे बच्चे के कुछ इंट्रायूट्राइन इन्फेक्शंस है, बच्चे में ही कोई जेनेटिक खराबी है, कोई विकृतियाँ हैं बच्चे की, जैसे कंजेनाइटल एनामलीज हम लोग जो बोलते हैं, ये बच्चे के कारण होते हैं। ऐसे ही कुछ आवन के भी कारण होते हैं, जैसे आवन में जैसे सिंगल अम्बिलिकल आर्टरी, नॉर्मली जो गर्भनाल होती है उसमें दो अम्बिलिकल आर्टरी होती है, अगर वो एक है, या थिन प्लेसेंटा है, पतली प्लेसेंटा है, या प्लेसेंटा का लोअर इम्प्लांटेशन हुआ है, यानी यूट्रस में कहीं नीचे वो इम्प्लांट हो गया है पोजीशन वाइज, या बच्चे उसमें कोई बेनाइन ट्यूमर है प्लेसेंटा में जिसको कोरियोएंजियोमा बोलते हैं, और भी प्लेसेंटा के कारणों की भी लंबी लिस्ट है। तो ये कुछ कारण है माँ के, बच्चे के और आवन के, जिसमें कि बच्चे की ग्रोथ रिटार्डेड रहती है।
ये पकड़ना बहुत ज़रूरी है नौ महीने में कि ये बच्चा नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि ये बच्चा डिलीवरी के बाद या डिलीवरी के दौरान इनमें कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। कई बच्चा जो गंभीर है, जो बिल्कुल ही नहीं बढ़ रहा है, वो पेट में भी ख़राब हो सकता है, तो इसलिए इसको पकड़ना ज़रूरी है और उसका टाइमली इलाज और टाइम से डिलीवरी ज़रूरी है।
जी। मैडम, ये जो आपने सारी सलाह दी है, निश्चित तौर पर ये जो हमारे दर्शक देख रही हैं तो ये वो बात समझ गई हैं कि उन्हें डॉक्टर के पास इस, इन सब बातों के लिए आना है, क्योंकि वो तो समझ नहीं पाएगी माँ कि उसके पेट में क्या हो रहा है। अब वो आपके पास जब आती हैं, अपने चिकित्सक के पास जहाँ भी वो जाती हैं, तो आप लोग ऐसी कंडीशन में फिर क्या करते हैं, क्या देखते हैं सारी बातें आप, और कौन-कौन सी जांचें हैं जो आवश्यक इस दौर में होती है?
देखिए, ये जो कंडीशन है IUGR या FGR है ना, जिसमें बच्चा पेट में ग्रोथ नहीं ले रहा है, तो सबसे पहले तो हम लोग क्लिनिकली समझते हैं हिस्ट्री, माँ की हिस्ट्री की, उसका उसका जब उसको पूछते हैं कि उसका उम्र क्या है, तो जैसे बहुत ज़्यादा या तो 35 से ज़्यादा उम्र है या 18 साल से कम उम्र है, तो इन लोगों में भी FGR का खतरा ज़्यादा रहता है। या उसके पहले बच्चे जो उसके हुए हैं उनमें कोई पहले के बच्चों का भी वज़न बहुत कम था क्या, या उनको भर्ती करना पड़ा था क्या, ऐसा हिस्ट्री से हम समझते हैं।
जी।
फिर उनका एग्जामिनेशन कि उनका वेट कितना है और फिर हर विजिट्स पे उनका वेट गेन हो रहा है कि नहीं।
हम्म।
आ, कुछ हम लोग जब पेट से जांच करते हैं उनकी तो हम लोग को अंदाज़ा रहता है कि जैसे फोर मंथ्स की प्रेगनेंसी है तो उस यूट्रस की हाइट कहाँ मिलेगी, सिक्स मंथ्स की है तो यूट्रस की हाइट कहाँ मिलेगी।
कहाँ मिलेगी?
और मान लीजिए कि सिक्स मंथ्स पे हमने उसकी जांच की और यूट्रस की हाइट जहाँ सिक्स मंथ्स पे होनी चाहिए वहाँ नहीं है और वो फाइव मंथ्स पे ही है, मीन्स वो ग्रो नहीं कर रहा है। कई बार हम लोग इसको टेप से भी मेजर करते हैं कि माँ के अम्बिलिकस के लेवल से, जिसको कि हम लोग मतलब एब्डोमिनल सरकमफेरेंस बोलते हैं, और एक सिम्फाइजियो फंडल हाइट भी होती है जिसमें हम लोग नीचे से लेके ऊपर तक टेप से मेजर करते हैं इंच से, कि हफ्ते के हिसाब से ये कहाँ होनी चाहिए। ये तो एक ब्रॉड क्लिनिकल एग्जामिनेशन है और मोटा मोटा हम लोग देख के समझ भी जाते हैं पेट से कि हाँ ये बच्चा ग्रो नहीं कर रहा है। अब ग्रोथ जैसे नहीं हो रही है तो हम लोग का जो फर्स्ट डायग्नोस्टिक टूल होता है वो होता है सोनोग्राफी, कि सोनोग्राफी में कि बच्चे की ग्रोथ कैसी है, बच्चे के आसपास पानी कितना है, तो हम लोग उसको सोनोग्राफी एडवाइस करते हैं।
जी।
एक्चुअली बोला जाए तो ग्रोथ के लिए सोनोग्राफी दो स्टेजेस में सबसे इंपॉर्टेंट है। एक तो पहले ही स्टेज में होती है, पहली तिमाही में, जब हम लोग का बच्चा होता है लगभग तीन महीने का, ग्यारह से बारह हफ्ते, इस पे हम लोग एक सोनोग्राफी कराते हैं जो एक्चुअली हम लोग विकृतियों के लिए कराते हैं, जिसमें अपन बच्चे की नाक की हड्डी यानी नेजल बोन और गर्दन के पीछे की स्किन थिकनेस देखते हैं और बड़ी बड़ी विकृतियाँ उसी समय रूल आउट कर लेते हैं। तो उसी समय अगर हम लोग एक यूट्राइन आर्टरी डॉपलर करा लें, एक जांच जिसमें बच्चे यूट्रस यानी बच्चेदानी की ब्लड सप्लाई जो आर्टरी कर रही है उसकी जांच कर ले कि वो प्रॉपर कर रही है कि नहीं। अगर उस समय उस आर्टरी में ब्लड सप्लाई कम है तो हमको ये पता चल जाता है कि फला मरीज का बच्चा आगे चल के बढ़त कम हो सकती है या इस, इस महिला को ब्लड प्रेशर की शिकायत हो सकती है। ये हमको कब पता चल गया? तीन महीने पे, जबकि अभी बच्चे की ग्रोथ बिल्कुल हैम्पर नहीं हुई है या ना ही उसको ब्लड प्रेशर हुआ है, लेकिन हमको नहीं, हाँ, ये सोनोग्राफी की एक जांच से पता चल सकता है।
जी। मतलब घर पे पता नहीं किया जा सकता तीन माह में तो। जी।
फिर बाद में जब अपन उसका ग्रोथ स्कैन्स कराते हैं, जब वो नेक्स्ट विजिट्स पे आती हैं और जब अपन उसका ग्रोथ स्कैन्स कराते हैं तो उसमें जब बच्चे का हम लोग मेजरमेंट करते हैं तो चार जगह से उसको मेजर करते हैं, उसको मापते हैं, तो जिसमें अपन मुख्य होता है एब्डोमेन सर्कमफ्रेंस, यानी बच्चे का जो पेट होता है उसका नाप जो लीवर के लेवल पे लिया जाता है। अगर बच्चे के पेट का नाप उसके बाकी अंगों के नाप से कम है, जैसे उसको बच्चे को और कहाँ मेजर करते हैं तो बच्चे की फीमर लेंथ यानी जांघ की हड्डी, और दो मेजरमेंट हम लोग सिर से लेते हैं, एक बाईपेराइटल डायमीटर जो सिर का यहाँ से लेके यहाँ तक का डायमीटर होता है, और एक हेड सरकमफ्रेंस जो हेड का डायमीटर होता है। इन चार जगह पे हेड सरकमफ्रेंस, बाईपेराइटल डायमीटर, जांघ की हड्डी का मेजरमेंट और पेट का। अगर इन चारों मेजरमेंट में से पेट पतला है, बाकी सब बराबर है, तो मतलब ये बच्चा पुअर न्यूट्रिशन के साथ है, इसको बढ़त नहीं हो रही है।
जी।
जो आईयूजीआर या FGR बच्चे होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक सिमेट्रिकल और एक एसिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल मतलब बच्चा अनुपात में छोटा है, उसका हाथ भी छोटा है, पैर भी छोटा है, पेट भी छोटा है, सर भी छोटा है।
हम्म।
एसिमेट्रिकल मतलब बच्चे के हाथ, पैर, सिर ये तो बड़े हैं लेकिन पेट पतला है, ठीक है।
अच्छा।
एसिमेट्रिकल आईयूजीआर के जो बच्चे होते हैं ये यूजुअली शुरू के महीनों में ही, यानी समझ लीजिए कि आप बारह से चौदह सोलह हफ्ते तक ही इनमें ग्रोथ की कमी शुरू हो गई, मतलब पहली तिमाही और दूसरी तिमाही के शुरुआती हफ्तों में ही इसमें कमी पकड़ ली बच्चे ने कि अब से ही बढ़ना बंद हो गया।
जी। जी।
ये बच्चे यूजुअली बच्चे में जो कंजेनाइटल इन्फेक्शंस हैं और माँ में जो कंजेनाइटल इन्फेक्शंस हैं, जेनेटिक एबनॉर्मेलिटीज़ हैं, इसके कारण होते हैं और इनको बहुत क्लोजली पकड़ना ज़रूरी है। कई बार इसमें हम लोग को इन्वेजिव टेस्ट भी कराना पड़ता है कि बच्चे में कोई अनामली तो नहीं है। बाद के जो दूसरे बच्चे होते हैं एसिमेट्रिकल वाले, ये यूजुअली तीसरी तिमाही, मतलब दूसरी तिमाही के अंत से लेकर तीसरी तिमाही होते हैं। जब आखिरी का टाइम, आखिरी की तिमाही आई, उस समय में इनकी बढ़त कमज़ोर हो जाती है। ये एसिमेट्रिकल में जाते हैं। एसिमेट्रिकल वाले को बच्चे को पोषण नहीं मिल रहा, से माँ का न्यूट्रिशन कम है, बहुत हैवी एक्सरसाइज है, माँ से बच्चे को ब्लड सप्लाई नहीं जा रही है, तो ये एसिमेट्रिकल दोनों का एक्चुअली ट्रीटमेंट भी एक तरह से देखा जाए तो अलग अलग है। और इनका इनको बहुत क्लोजली हमको नाइन मंथ्स मॉनिटर करना पड़ता है, क्योंकि ये मतलब किसी भी समय अगर हमने उन पर ध्यान नहीं दिया तो इनमें साथ में पानी की कमी भी डेवलप हो जाती है। यानी बच्चे एक पानी की थैली में होता है तो उसके आसपास जो पानी होता है वो भी कम होता होने जाता है।
ओहो। कम हो जाए।
तो इसको मॉनिटरिंग का हम लोग के पास बेस्ट टूल है सोनोग्राफी द्वारा जांच, जिसमें हम लोग कलर डॉपलर सोनोग्राफी करते हैं और बराबर चार नसों में खून का बहाव देखते हैं कि कैसा जा रहा है, और अकॉर्डिंगली हम लोग ये कोशिश करते हैं कि हम उस प्रेगनेंसी को वहाँ तक खींच लें जहाँ तक बच्चे को अंदर कोई खतरा ना रहे और उसको हम समय से बाहर निकालें। मतलब उतना भी ना कि बच्चे को प्रीटर्म भी हम पैदा ना करें, यानी समय से पूर्व भी पैदा ना करें, और ये भी देखना जरूरी है कि हम इतना नहीं खींचे कि बच्चा अंदर ही खराब हो जाए।
हम्म।
तो मतलब एक टाइम डिसाइड करने में हमको ये बहुत मदद करती है tool, diagnostic tool colour Doppler sonography in FGR बच्चों में, कि बच्चे को कितना पोषण मिल रहा है ब्लड सप्लाई से।
जी जी जी। जी।
अब जो आपने मैडम अभी जो बात बताई, अब इसमें परिस्थितियां चाहे जैसी हो, जो दो परिस्थितियां आपने बताई है, है तो दोनों ही खतरनाक। तो सबसे महत्वपूर्ण बात अभी आती है कि फिर इसका उपचार कैसे होगा, माँ को किस बात का ध्यान रखना है, परिवार वालों को किस बात का ध्यान रखना है कि बच्चे का विकास जो है वो तरीके से हो जाए।
एक्चुअली यही इस कंडीशन के साथ बुरी बात है कि IUGR रिवर्सिबल नहीं है, इसको हम रिवर्स नहीं कर सकते। ये सेट नहीं, मतलब ये हो गया सेट तो मीन्स ये इसको रिवर्सिबल नहीं, हम इसके इसको वापस से ग्रोथ में नहीं ला सकते।
हम्म।
हमको बस ये रहता है कि प्रेगनेंसी को हम प्रोलॉन्ग करें इस स्टेज तक कि डिलीवरी समय पे संभव हो और बच्चे का बचना बहुत ज़्यादा पॉसिबल हो। तो हम लोग जो माँ को सलाह देते हैं, जो हंड्रेड परसेंट मदद तो करती है, तो वो उनको रेस्ट हम थोड़ा ज़्यादा बोलते हैं कि आप लोग बाईं करवट लेटिए, दिन में दो घंटे, रात में आठ घंटे कम से कम सोइए। बाईं करवट लेटने से माँ से बच्चे को खून का बहाव सबसे ज़्यादा जाता है, तो बाईं करवट आराम, हाई प्रोटीन डाइट, हमारी जो इंडियन डाइट है उसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होता है, प्रोटीन कम होता है, तो हम लोग और मसल मास के लिए प्रोटीन ज़रूरी है, तो हम लोग उनको हाई प्रोटीन डाइट लेने की सलाह देते हैं।
जी।
और इसके अलावा दवाइयाँ, कुछ हम लोग दवाइयाँ भी देते हैं उनको जो कि अमीनो एसिड्स और प्रोटीन्स जो कि हेल्प करती हैं कि बच्चे की ग्रोथ बढ़े और उसके आसपास का पानी बढ़े। आ, ये इनसे बहुत चमत्कारी फ़ायदा तो नहीं मिलता है, लेकिन डेफिनेटली ये काम करती है और हेल्प करती है।
जी।
तो हम लोग उनको सलाह देते हैं कि हाँ आप हमारी दवाइयाँ टाइम से खाइए। हमको ये भी समझाते हैं कि किक काउंट्स ध्यान रखें घर पे कि बच्चा कित और हमको चार्ट बना के देते हैं कि कितनी बार बच्चा हिलता है या किक करता है, और उसको वो काउंट करती हैं और नोट डाउन करके रखती है। जब अगली विजिट पे हमारे पास आती हैं तो वो लेके आती हैं कि ये हमारा काउंट्स है, जिससे हमको मोटे तौर पे घर पे उसकी मॉनिटरिंग हो पाती है बच्चे की कि हाँ ये ठीक है, अंदर ठीक है, स्वस्थ है, बढ़ रहा है आगे।
जी।
और फिर हम लोग ये जांचों के आधार पे जो मैंने आपको बताया कि सोनोग्राफी के आधार पे, कलर डॉपलर की फाइंडिंग्स के आधार पे क्या रिपोर्ट्स है, उसके पानी कितना, ये डिसीजन लेते हैं कि डिलीवरी उसको कब और कैसे हम लोग को प्लान करनी है। तो यही मेन ट्रीटमेंट और इसका मैनेजमेंट है।
<laughs> जी। उफ, इतनी सारी समस्याएं हो सकती है किसी बच्चे के साथ, और पहले के जैसे दौर भी नहीं है, दादी नानियों वाली जॉइंट फैमिलीज नहीं है, छोटे परिवार हैं, तो माँ को विशेष तौर पर बच्चे का ध्यान रखना चाहिए। चर्चा को और आगे बढ़ाते हैं। जैसे मैडम आपने कहा कि चलिए बच्चा सही समय पर तो हुआ, लेकिन अब उसके बाद भी उसका वजन अगर कम है तो कौन से कॉम्प्लिकेशन उसको एक तो वर्तमान परिस्थिति में हो सकते हैं और इन फ्यूचर में उसके साथ क्या खतरे की संभावना होगी?
हाँ, ये बहुत ज़रूरी क्वेश्चन है कि अगर कोई बच्चा पूरे समय पे हुआ है लेकिन उसका वज़न कम है, से मान लीजिए अपन 1800 ग्राम है या 2 किलो है, तो ये जो बच्चे होते हैं इनका, इनको बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है, जिसमें एक है हाइपो, हाइपोथर्मिया, मतलब बच्चा ठंड पकड़ लेता है जल्दी से, उसके हाथ पैर नीले पड़ते हैं क्योंकि उसकी चमड़ी के नीचे जो फैट या चर्बी की लेयर होती है वो कम होती है।
जी।
ये बच्चे नॉर्मली, इनको ओल्ड मैन लुक भी बोला जाता है। जब ये पैदा होते हैं तो चमड़ी के नीचे चूंकि चर्बी कम होती है इनकी दूसरे बच्चे की तुलना में, तो इनकी उसमें क्रीजेज होती हैं, मतलब जैसे हम बोलते हैं झुर्रियाँ आ जाती हैं, तो ऐसे झुर्रियाँ रहती हैं और गाल भी पिचके हुए रहते हैं, आंखें यूजुअली खुली हुई रहती हैं।
हाँ हाँ।
नॉर्मली क्या होता है कि जो बच्चे पैदा होते हैं आंखें उनकी बंद रहती हैं, क्योंकि उनकी आईलिड्स में फैट डिपॉजिट रहता है।
जी।
अब इनका फैट है ही नहीं, तो इसलिए आंखें भी खुली रहती है, जिसको एक मोटा मोटा हम लोग ओल्ड मैन लुक बोलते हैं। ये दुबले पतले क्रीज्ड और उनके पतले हाथ भी, हाथ पैर भी बहुत पतले होते हैं।
जी।
चूँकि चर्बी नहीं होती है इनकी चमड़ी के नीचे, तो ये हाइपोथर्मिया इनको खतरा ज़्यादा रहता है। हाइपोथर्मिया का मतलब ठंड में ये बहुत जल्दी इनको ठंड लग सकती है, जिससे इनके हाथ पैर नीले हो, नीले पड़ सकते हैं और ये बच्चे के लिए ख़तरनाक है। अगर ये हॉस्पिटल में है तो हम लोग इनको वार्मर्स में रखते हैं।
तो मैम आपने इतनी अच्छी बातें बताई, निश्चित तौर पे हमारी सभी महिलाओं के लिए बेहद काम की बातें हैं। चलते चलते एक कोई छोटी सी सलाह कि कैसे घर पर भी वो ध्यान रख सकते हैं।
घर पे महिला के लिए और महिला के रिश्तेदारों के लिए, दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है कि महिला का न्यूट्रिशन और उसकी डाइट का बहुत ध्यान रखें, उसका आराम का भी ध्यान रखें, नाइन मंथ्स की उसको प्रॉपर रेस्ट मिले, अच्छी हाई प्रोटीन डाइट मिले और एक रूटीन जो ऑब्स्टेट्रिक चेकअप होता है वो ज़रूर टाइम टू टाइम कराएं। यानी हम लोग अगर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है महिला को तो भी बोलते हैं कि प्रेग्नेंट होने से लेकर सात महीने तक कम से कम हर महीने चेकअप, आठवें महीने में हर पंद्रह दिन में चेकअप और नौवें महीने में हर सात दिन में चेकअप, इतना चेकअप वो कराने की कोशिश ज़रूर करें।
जी।
और अगर जांच के दौरान डॉक्टर को लगता है कि बच्चा पेट में नहीं बढ़ रहा है या इसको IUGR या FGR हो सकता है और इसको फला जांच या सोनोग्राफी या कलर डॉपलर की ज़रूरत है, क्योंकि थोड़ी महंगी जांच है, कलर डॉपलर सोनोग्राफी महंगी होती है, तो वो फिर भी अपने डॉक्टर पे भरोसा करें और वो टेस्ट ज़रूर कराएं, क्योंकि उससे बच्चे को ग्रोथ पकड़ने, मतलब हम जो ट्रीटमेंट करेंगे और बच्चे के ग्रोथ में, दोनों में ही उसको बहुत हम हेल्प कर सकते हैं।
जी। डॉक्टर पे भरोसा करें, डॉक्टर पर इसलिए भरोसा करें क्योंकि भगवान के बाद डॉक्टर ही है जो आपके स्वास्थ्य का ध्यान रखता है। तो दोस्तों इसके बाद और भी ऐसी कोई आपको समस्याएं हैं तो आप हमें कमेंट्स कीजिएगा, और भी टॉपिक्स पर हम मैडम से बात करेंगे। फिलहाल हमारे साथ डॉक्टर ममता जीवने थी और जिन्होंने हमें इस बीमारी के बारे में बताया कि कैसे आपको ध्यान रखना चाहिए। अपने निकटतम जो भी चिकित्सक हों उनसे सलाह ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर ऑल वो जो मेहमान है वो आपका भविष्य है, आपके परिवार का चिराग है। मैडम आप हमारे साथ जुड़िए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।